मेरे बाइलोजी के सभी इस्टुटेंट से को मेरा नमस्कार आज हम लोग विशेश रुप से ये अध्यन करेंगे कि अपना जो राज यह है अर्थाज जो 36 गड़ है और अपना जो भारत है उसमें मेडिकल कॉलेजों की शेंख्या कितनी है कितने मेडिकल कॉलेज गवर्मेंट है कितने मेडिकल कॉलेज प्राइवेट है और गवर्मेंट और प्राइवेट में शेटों की शेंख्या कितनी है गवर्मेंट और प्राइवेट में फिस की शेंख्या कितनी है मेडिकल में चैन कैसे होना है अर्थाथ निट क्रेक कैसे करना है इसके बादे में आप मैं आप लोगों को विशेश रुप से बताने का प्रियास करूँगा ठीक है जी बाइलोजी के जो भी स्टुडेंट्स है यदि आप मन में एंबीपियस एमडी एमेश अर्थाब कहने चाहिए डाक्टर बनने के जब लख्ष रखें हैं यदि आप डाक्टर बनना चाहते हैं तो आप कम से कम नवी दस्वी से ही प्रारम्ब कर दीए मतलब आप नवी में हैं दस्वी में हैं तो आप काना अपक्ष्टर रोचि लेना शुरू करते लिए मतलब विय्याम और मतलब कि जीटिक्स केमिस्ट्रि भायलोजी पिए आप्लाइ दस्वी में रहते ही ने तक सी तयारी करने शुरू कि तभी कहने ची उप जब बार्मी में रहेंगे तो बार्मी में रहते होई आप नीट करेब कर सकते हैं ऊदेलियP सुर्चते ही यदे Ebos चेय किहाने लेट स ambigu करेंगे आप सुचते हैं कि मैं ड 토र्ट तो क्लाँगा लेकिन पहले क्या understood करूंगा चैन करूंगा उसके बाद बार्वी का पढ़ाई करूंगा उसके बाद ड्राप लूँगा ड्राप लेने के बाद मैं बिलासपूर जाओंगा कोटिंग करने के लिए रायपूर जाओंगा धिलाई जाओंगा विसाखा पटना जाओंगा पुने जाओंगा दिल्ली जाओंगा ऐसे सोच रह तो आप कम से कम नवी दस्वी से ही शुरू करिए तो आपको बारवी के बाद एक साल ड्राप तीन साल ड्राप लिना पड़ सकता है तो यहां पर हम सबसे पहले देखते हैं अपने 36 गड़ में और भारत में और उभी नराज्यों में कहने की मेडिकल कालेजों की शेंख्या की दिनी है गए स्टुडेंट कहने ची यह मेडिकल में जाने का तो सुझते रहते हैं लेकिन अपने इस्ट्रेजी नहीं बना पाते हैं काल्यनिती नहीं बना पाते हैं कि हमको वहां तक कैसे पहुंचना है इसका मुल कारण यह होता है कि इस्टुडेंट कहने ची इंटेलिजेंट तो है लेकिन कहने ची यह उनको जो समान में के हम मिलना था जो वहां तक कहुंचने के जो रास्ता मिलना था जो मार के दर्सवान मिलना तो नहीं मिल पाता है आज से कहने ची पंद्रवी साल पहले की बार आज से कहने की हम लोग कूरों में जाते हैं जो हमारे उमर वाले हैं बार भी पास हो जाते थे लेकिन PMT नहीं जानते थे उस समय PMT चलता था इस कुझ बढ़ाते हुए कि दॉन्ध सब्सक्राइब बाज्व पहले यह एओ में बीक्षान जो ना मिलता था कोई पढ़े लिखे इस्टूडेंट नहीं थे एक दो कहने की बड़ी मुश्किल से बारी पास होते थे उस समय ठीक है ना उस्ट में Google आया था ना WhatsApp आया था ना YouTube आया था ना ट्यूटर आया था कुछ भी नहीं था मतलब आपको कहने थी एक छोटा सा पत्री का खरीदने के लिए आपको आपके आस पास में कहने की जो भी सहर होते थे वहां आपको जाना पड़ता थे या बस जाते थे यह की साइकल चलाते हुए जाते थ फीक है तो आज कल कहने थी Google के शमय में इंटरनेट के शमय में घर सिधा कहने थी यह सुबा सुबा कहने थी आपको जानकारी मिल जाते है कि WhatsApp में यह जानकारी आया है ती YouTube में यह जानकारी आया है ठीक है जो Government Medical College है, Government Medical College की संख्या लग भाग ना ओएं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर देखिए, Government Medical, यहाँ पर मैं Government लिग दिया हूँ, सास्की लिग दिया हूँ, तो यहाँ पर देखते हैं, Government Medical College अपना राइपूर में है, जो सब से कहने की पुरानी Medical College है, ठीक है, उसके बाद कालेज की संग्या वान से लेकर कितना हो गया शिक्स हो गया चीक है उसके बाद कहने चीजी इसी सत्र में दोजार इक्षब बाइस में तीन मेडिकल कालेज की और सुपृती हुई है वह कहने चीज अपने जो कोर्भा जीला और जो महासमुन है और यह कांके नहीं मतलत तीन मे जिकत यह है कि 2021 में केवल कहने चाहिए पोर्भा में प्रवेस प्रक्रिया प्रारा महोसलती है अर्थार्थ महाश्रमुन और कांकेर में अभी दूर दूर तो संभावना नहीं है तो इस पतार से हम लोग देखेंगे तो गौर्मेंट मेडिकल कालेट की शेंख्या कितनी हो जा अपने 36 गड़ में कहना है कि यह 3 प्रावेट कॉलेज है यह कहने चीज दूर्ग में है चंदूला चंद्राका नाम से है और एक संक्राचार नाम से भिलाई में है और एक रीम से नाम से राइपूर राइपूर इनिस्टूट अप मेडिकाल साइंस है और यह चंदूला चं शंक्या कितनी हो जाएगी गवर्मेंट रहने को कहने ची यह साथ साथ में प्रवेश होगा लेकिन प्रवेश प्रक्रिया प्रारव मन नहीं हुई अलाकि कहने ची पुराने वडिकल कालेज़ है लेकिन भारा सरकार की कहने ची जो NCI team है Medical Council अप इंडिया है जो कहने ची मेडिकल कालेज़ों का निरिख्षण करता है आतश्मी कुरु से कहने ची जब निरिख्षण किया तो जो कहने ची दूर गया है और भिलाई है और रिम्स ह में करता है यहां म कहना चाहिए प्रयाप्त अंगया में डांक्तर पदस्त नहीं है दांक्तर की सीट क्या है वहां पर वेकंट खाली है और वहाँ पर जितना कहना चाहिए अपरण जितना होना चाहिए उतना उपकरण नहीं था अरहाँ भौतिक संसाधन भी नहीं था यहां पर पर अरघ्टरिशन को क्रेसिया बंदी नहीं हुआ यहां यहां पर प्रयाःता सक्राथ मात्रा में डक्टर नहीं मिलेते क्या कर दिये तो इस प्रकार से कहने की जो मेडिकल कालेज होती है कि यहां पर प्रयाब का मात्रा में मेडिकल एक्विप्मेंट है की नहीं है इस प्रकार से कहने की हमारे 36 गड़ में साथ गवर्मेंट मेडिकल कालेज है और तीन कहने चाहिए प्राइवेट है अब उसके बाद कहने चाहिए यहां पर 36 गड़ में माना जाता है टोटल सीटों की शेंखे कितनी है है साथ सोब सकता है तो हजार एकिस के अनुसार बोटल एक टो न्यट है तो हजार एकंटिस का जो नीट है अभी और तवान में जो प्रवेस हुआ है उसके अनुसार 36 गड़ में किसी कई है तूद गड़ में सुवरीती सुप प्यों कि अपके लिए से शेंखे क्या और सासफोसक्तिर उसुम्हें कहना चाहिए जो नीटि जब उग giyam इडिक कहते है जो इंट अ होता है यह 25 लेने वाली संसरथ यंशनल टेष्टिंग आजैनसीख संस्टे लेंशनल टेस्टिंग यंजैनसीख निटिक नाम से इडिट तो सब्सक्राइब अंश्राइब वोगी तो 2.021 नृट के अनुसार 277 पर स्टोनी प्रवेश्ट उनमें जो आसुस सगतर होती है उनमें 85% सिट कहने चाहिए राज इसतर पर भरती होती है जो 55% होती है वो आल इंडिया कोटा के अधार पर होती है अधार कामें कि 15% सीटों पर एडिशन कहां से होगा नए दिल्ली से होगा और 85% कहां से एडिशन होगा अपने 36 गौर्मेंट से होगा इसी प्रकास से हर राज्य में रहेगा आप यहां पर कोई जूदारण ले सकते हैं वहां पर टोटल कालेटी यह हैं अब वहां पर टोटल सीट रहें इसमें से 85% सीटों पर एडिशन उस राज जते होगा अब 15% सीटों पर आल इंडिया पोटा से होगा यह पहले इडिशन होता है इनके हब दर कहना कि यह सीजी है इसमें कहने चीए अन्य स्टेट से भी स्टूडेंट आ सकते हैं यह उसके ब जिस राव जह्में जितना अरक्षान वता है उसके दभार पर शीटों की शेंध्य प्हां कि वित्रण किया जाते है तो अपने जबे कहने छिए जंगल के टेगरी काटेगरी है सटी के टेगरी और OBC के तो कहने है कि यह प्रतिसाद सीट है एक राउन फिगर में लेते हैं 85 प्रतिसाद सीट मालों कहने चाहिए 600 है ठीक है अब इस 600 को कहने चाहिए आरक्षाण वाल इसको वित्रा किया जाता है जैसे कि एस्टी है एस्टी को कहने चाहिए 32 प्रतिसाद आरक्षाण है 31 से 32 और जो कहने चाहिए जो एस्टी है इनको कहने चाहिए 32 प्रतिसाद आरक्षाण है और जो ऐसी कर्टिकरी से है उसको लग भर 13 प्रतिसाद आरक्षाण दिया गया है और जो ओविशिवर्ग से है उनको कहन इसको कहा जाता है EWS मतलब आर्थिक रूट से पिछड़े हुए जो समार लेकेटेगरी के होती है जो आर्थिक रूट से पिछड़े हुए होते हैं उनको EWS कहा जाता है इकोनोमिकली वीकर सेक्षन इंको भी कहने ही यह दोज प्र तीसद ओरक्षार लेजे हैं एक बाद कहने हैं वह जेंद्रल में छलिया थिया इसके बाद कहने यह प्रत्यक वर्ण में तैस प्रत्यस प्रतिसद महिला खारक्षार होती है अर्थार यहां पर जो 32% सूप मिलेगा उस 32% में से कहना चाहिए 33% महला को आरक्षान मिलती है और इसमें भी मिलेगा और इसमें भी मिलेगा तो इस प्रकार से कहने चाहिए स्वीटों की संख्या लाश्ट में देखेंगे तो बहुत ही काम हो जाती है अतहाब कहने चाहिए यह कंप्रिटिशन बहुत ही जाएदा है जो अब इस्टुडेंट कहने चाहिए क्यों सपना देखेगा मैं निट्रेट करूंगा मैं पढ़ने वाले इस्टुडेंट है इंटेलिजेंट इस्टुडेंट है उनके बीच कहने चाहिए आपको कंप्पुटिशन करना है और यह देखा जाता है क्यों बार भी में 95 लाते हैं 97 लाते हैं नवदा विद्याला से केंद्री विद्याला से 95 प्लस में होते हैं वो सब्सक्राइबिया उसकर करें करते होता है यह पिस यह कहने की जो करते हैं जो आई यह चाहिए यूपेसिक कर जाते हैं इसका मतलब यह होता है कि आप बारवी के बार्वी तक अच्छे से अजन नहीं कियें तो परसेंटेज कम आ गया है लेकिन बारवी बाद यदि आप तन मन धन लगाकर या फिर तन मन लगाकर यदि आप 15 गंटे 16 गंटे 12 गंटे 10 गंटे क्लिम आप अपने से बना लेते हैं कि नियर्ट-क्ते इस नहीं कर सकते हैं अब आपूरी बार्वी रहते हैं ये जाम दिलाए उसके बाद बार Ly чbor और हो जाएगा कि मैं इसको क्या कर सकता हूँ निट कर सकता हूँ और मैं अपने विद्याला की स्टूडेंट्स जो काना ची है हमारे हमारे जो इसकूल है पूरी भारत में इसको कि रहा है जो जाएंगे घोसड़ा किया है कि एमर एख दो जाएगी साससो पचास हो जाएगे और इन सभी विद्यालों में कहने चाहिए CBC को सलागू होगा अर्थाथ NCRT के भूखम को अध्यन करना पड़ेगा और मिसेज बात यह है कि EMRS में स्वाव प्रतिसाथ ट्राइवल स्टुडेंट अध्यन करते हैं अध्यन करते हैं और स्टुडेंट से होते हैं उनके लिए फाइदयमन किया है इसे इसे हमारे 36 गड़ स्टेट में हमारे 36 गड़ स्टेट में जो अध्यन करते हैं उसको 31 या 32 प्रतिसाथ अरक्षण मिला हुआ है कि पीछले वर्षा की बात है हमारे 36 गड़ की ठीक है नीट में कहने कि जो 720 अंक होते हैं नीट में कहने कि यह 720 अंक होते हैं उसमें कर्ट आप मार्द 334 गया है कि इतना गया है 334 गया है अपने एक इस्टुडेंट से हैं वो लगभग कहने चाहिए यह 333 आया था आप 15 साल से जो कोईश्चन आया हुआ है उसको मैं बार-बार उसमें रिपीट करके बताते रहा हूँ आपका बार्वी का भी त्यारी होगा अब नीट का भी त्यारी होगा ठीक है यदि आप गल्स हैं तो आप आप विशेश रूप से निट करेक्ट कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं केवल आपको कहने चाहिए आर दास गंटा मल लग अकर अध्यान करना पड़ेगा ज्यार्वी में बार्वी में और ज्यादा से ज्यादा एक साल ड्राफ लेना पड़ेगा आप कहने हुआ यहां पर कहने चाहिए और रखान में सभीर भी जल्रित कर देते हैं तो सीटों की शिंख्या अगता हो जाती है तो आपको कहने चाहिए विशेश रूप से अध्यान करना पड़े लिए टाइम पास अध्यान करने से आप डांकतर नहीं बन सकते यह यह तो हगे अपने 36 गणका इसी प्रकार से हम देख लेते हैं इंडिया कोपा के बारे में भारत में मेडिकल कॉलजों की सिंख्या भारत में टॉटल मेडिकल कॉलेजों की सिंख्या पर तमार में 562 आपको कहने ची कही पर गूगल में पांसो इक्यालीज भी मिल सकता है लेकिन जो पांसो इक्यालीज का आगड़ा है दो हजार वीस का है ठीक है जी वह तमाम में कहने चीए नीड़ दो हजाक इक्कीस नीड़ दो हजार इक्कीस के अनुसार भारत में मेडिकल कालेज की सेंख्या कि दनी प्राइवेट मेडिकल कालेज में लगभग कहने चाहिए 41,000 रखात 41,000 कहने चाहिए इस्टुडेंट से की संख्या है और जब दोनों को पिलाद देते हैं तो टोटल इस्टुडेंट से की संख्या कितनी हो जाती है लगभग 84,000 के आस्वास होती है तो हम कहने चाहिए हमारा फोकस किस में रहने चाहिए गवर्मेंट मेडिकल कालेज में होना चाहिए ना कि प्राइवेट में ठीक है जो कहने चाहिए मध्यम वर्गी परिवार से हैं या फिर कहने चाहिए मध्यम वर्गी से और नीचे परिवार से हैं तो आप कहने चाहिए ख आगे आप लोगों को बताऊंगा कि इतनी होती है तो आप कहने चाहिए प्राइट मेडिकल के बारे में सोचिए ही मत आपको केबल सोचना है गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज आज कहने चाहिए लोगों का ध्यान अलग अलग रहता है सोच थिंकिंग अलग अलग होता है जैसे कि एक थिंकिंग बता रहा हूं वह भी कहने चाहिए जो पैरेंट से होते हैं अपने कहने चाहिए चाहिए लगो जब नर्शरी क्लास या फिर क्लास वन में एडिशन कराने जाते हैं तो दिमाग में केवल क्या रखते हैं प्राइवे इसकुल में पढ़ाना है या फिर प्राइवेट इसकुल में पढ़ाना है गवर्मेंट पे तो हमको पढ़ाना ही नहीं है गवर्मेंट पे हमको तो पढ़ाना ही नहीं है क्योंकि गवर्मेंट में कहने चाहिए मध्यान बोजन चलती है और वहां पर जाते हैं और खाते हैं औ आप कहीं बाद भी पता कर लिए ठीक है तो कहने चाहिए प्राइवेट इसकुल में ही पढ़ाना है गौर्णमेंट पे तो हमको ध्याने नहीं देना है लेकिन बारवी के पाथ जाते हैं उनका फिंक फिर बढ़ जाता है यşekkür बात कнаता है करेंगे कुछ भी को शाकरेंगे कहां कराएंगे हम क्यों नहीं मिल्टीग तो यहां पर देखते तो यहां पर देखते पिपीशों की चेंख्षा कम होती है अदा आपको मुख्यध को कस नहीं कहां पर रहना है यहीं तो इस agrade ध्यान देंगे, यदि आप मन बना दी हैं कि मेरे को डाक्टर ही बनना है, दूसरा कोysisटर करने ही नहीं है ठीक है। तो आप एक साल ड्राप किये, दो साल किये, तीन साल किये, लेकिन आपका चैन नहीं हो पा रहा है गौर्वेंट में, आपको काुम सा कालेज मिल रहे है प्राइट में और आपका ग्यान कानेची यह डांक्तर में ही है, तो आप गानेची अपने पैरेंट्स से सलाह लेंगे, आपके parents अपने इस्तिती को देखेंगे, अपनी जो economic है उनको देखेंगे, उसके अधार पर आपको private medical college में admission कराईगे, ठीक है जी, अपनी status के अधार पर, अपनी कहने ची हज़्यत के अधार पर, clear, उसके बाद ये कहने ची कापड़ा दे दिया हूँ, क्योंकि कहने ची ये medical college के शेंखें कितनी है, शात्र, क्योंकि यहाँ पर six है, और और पर सहीद कहने ची ये सेवान हुआ है, अभी महाशमुल और कहने की कांगेर में इस सर्पेविशन नहीं होगा, उसी प्रकाश कहने ची ये आंधर प्रदेश में 13 है, अशाम में कहने ची ये six है, बिहार में medical college की शेंखें 10 है, यहाँ पर इस्तिती खोड़ा खराम है, क्योंकि बिहार कहने ची ये बड़ा इस्टेट है, जन सेंखें की दृष्टी से तीसरा सबसे बड़ा राज्य है, पहरा यूपी है, सेकंड महराष्ट्रा है, और तीसरा क्या है, बिहार है, तो यहाँ पर medical college की श सींख्या साथ है, लग बख शेव हैं, उसके बा stealth गुझरात से medical college की शिंख्या सत्रा है, Skillshare में पर सीट अधीछ है, ये भी कहना कि बड़ी राज्या है और बड़ी राज्या कर दोसाद मेडिकल कॉलेज की शिंख्या कम है, उसी पकार से कहना थी ये, ये जो धारखर्ण है, इसमें 6 है, करनाटक में 9 है, और केरला में 10 है, मर्धि पुर्देश में 14 है, और महाराष्टा में 25, शबसे अधिक मे सबसे बड़ा राज्य है पोपुलेशन की द्रिष्टी से तो यहां पर इस्टूडेंट से भी जादा है तर्थिक विडिकल कॉलेश्टी ठीक है उसके बाद ओडिशन में कहने ची आठ है राज्श्थान में 15 है और तामिन लाडो में 26 है और यूपी में 24 है यूपी में भी क पुलेशन की द्रिष्टी से अनेक देस है वहां से जन संख्या ज्यादा कहां है अपने पुतर को इस से ने कों बहुत जादा है जिसके करण क्या होती है तो हजार 2021 दो हजार एकिस के अनुसार लग भग कहने चाहिए चोला से सत्रा लाग इस्टूडेंट से कंप्रिडिशन पर इछा दिलाये थे निट का अज सीटों की शेंखर कितनी हैं 84 हजार सीटों की शेंखर कितनी है 84 हजार एडियर एडिशन कहने ची कहां से होगा सभी का लेट डार्टर बनने के सबना देखते हैं लेकिन हर साल यहीं इस्थिती रहेगा जो 84 हजार है सीटों की शेंखर यह 17 लाट है यह दि मेडिकल काले जोंकि शेंखर को बढ़ाते हैं प्रत्य बस बंट चाहिएगा घ्रती मेडिकल काले खुलती भी है तो 84 हजार रहेगा यह जादा से जादा चैसिएगर होगा यह जब इस्टुडेंट से सिंख्या तो केवल एक लाग कहीं चेयन होगा और चोबिस लाग का चेयन नहीं होगा यह आपड़ा कभी भी उलट नहीं हो सकता आप सोचेंगे कि आगे चल कर उलट सकता है यहीं यह भारत है लालत में जन संक्या बड़ी केजी सी बढ़ रही है हर दस साल में लगभाग 18, 19, 20 तो जन संक्या बढ़ती है तो यह कहना चीए आगड़ा और दूर होते जाएगा तीक है? आगे चल कर कहना चीए जब यह दो लाग होगा आज से दस मद्रा सल बाद यह दो लाग होगा तो यह पचीज से पचास नहीं होगा यह एक करोन हो जाएगा क्या हो जाएगा यह एक करोन हो जाएगा और आप कहना चीए आपको बहुती कंपेटिशन करना पड़ेगा आप यहां से आकड़ा को अपने दिमाद में बठाएगे कि हमको कितना मेंद करना पड़ेगा इसके लिए आपको नवी दसवी से सेडिल बनाना पड़ेगा इसके ट्रेजी बनाना पड़ेगा कर सकते हैं आप सोचते हैं कि मैं तो बहुत इंटेलीजेंट हूं मैं तो बारी बाद त्यारी करूँ मैं पर एक ही साल में मेरा चेह हो जाए ऐसा नहीं है कमपेटिशन बहुत इधीज ऐसे कहने तो यह होगे आप लोगों को 36 गर्ण में मेडिकल कॉलेज की सेंख्यां और यह होगा भारत में मेडिकल कॉलेज की सेंख्यां और कहने थी है इस्टूडेंट सेंख्यां अब इसके बार देखेंगे फीस इस्ट्रक्चियर मतलब वहां पर मेडिकल ताले जो में फीस कितना लगता है कि अब हम लोग आगे देखेंगे करद एंब्धिएश के लिए कहने थे फीस की इस्ट्रक्चर कैसे होती है ठीक है यह माना जाता है कि डांक्टर बनने के लिए बहुत अधिक्षर की आती है ठीक है यह कहने है यह आसपास हमारे जो समाद है उसमें पहले से ही एक बात प्रशलन में हैं कि मीड़्िएश में ख प्राइवेट इस्कूलों में खर्चा आती है आप लोग जानते होंगे अभी अभी आप लोग को बताया था प्रत्यक पालग काने चीजिए अपने चाहिड्ड को अपने बच्चे को प्राइवेट इसकूल में पढ़ाना चाहते हैं आप कालेटी यूछ सेरे शुयेयर यह शीडि के व tenía हैं ट्रनुव क्यूसटी नहीं थे भी तो को लुए कोण नोड़ारीज प्रत्यक्रीची तो काणते हैं बड़े बड़े प्रागिटी स्कुल होती है तो वहां पर शट्वी में इसन कराएंगे तो शट्वी का फीस लगभक 60,000, 70,000, 1,00,000 तक होता है शट्वी का शट्वी का माल लेजिए कहने ची फीस कितनी है चाट्वी में फीस कितनी है माल लूँ 50,000 है इतनी है 50,000, तो यह कहने ची आप साथी में जाएंगे तो यह 60,000 हो जाती है ठीक है इसी प्रकार से हम आठी में जाएंगे तो यह 70,000 हो जाती है नवी में जाएघा ये ऐस्ती आजार हो जाती है ग दूस्मिघांगे तो सीरे काऊने चाहिए यह वहल गोलताता है एक लाघ हुच्छ सब्सक्राइब कर आफी जाया है तो, यहाँ पर कहने कि एक लाघ से अधिक, फिस लगती है प्राइबेंट इस्कूलों में यह कहना चाहिए कितना खर्च आ रहा है यदि आप कहने चीए आपके बच्चे हैं यदि इसको आप गौर्णमेंट इसकूल में कहने चीए शिक्षा दिलाना चाहते हैं यह पूरी फिस क्या हो जाएगा बचत हो जाएगा ठीक है और इस्टूडेंट कहने चीए यदि यो पढ़ाई में रूची ले रहा है पढ़ाई के प्रती इंट्रेस्टेट है तो कहने चीए उसको आप गौर्णमेंट पी पढ़ाईए चाहे प्राइट में पढ़ाईए वो इंटेलिजेंट होगा ही और आगे वो बढ़ेगे ही क्या है के वाद इस्टूडेंट if Drink अबहाने चाहिए इस के भाद आपको कुछ करने का चाह सकता नहीं है यदी काुआने कि इस्टूडेंट से रूची नहीं लिया इस्टुडेंट से पढ़ाई के प्रती इंट्रेस्टेट नहीं है तो आप उसको कहने ते यह महारत के चाहे विश्वके कितने भी बड़ी से बड़ी इसकूल में पढ़ाईए उसका ध्यान पढ़ाई लिखाई में नहीं रहेगा आपका जो भी कहने ते जो 20 रहेगा वो क्य सब्सक्राइए वहीं पर आपको पता लग जाएगा ठीक है तो गौर्वर्मेंट मेडिकल कालेज में इतनी पीस नहीं है इतनी की कहना चाहिए प्राइवेट स्कूलों में होती है ठीक है तो यहां पर कहना चाहिए फिल्स इस्ट्रक्टर के बारे में देखते है यह जबी कहना चाहिए फिल्स इस्ट्रक्टर देखेंगे तो अपने कहने चीजो चत्तिस गाड़ है सीजी है और कहना चीजो इस्टेट है ठीक है यहां पर कहने चीजो भारत है ठीक है तो गौर्मेंट मेडिकल कालेज में जो फीस होती है लग भग एवरेज पचास प्रती यह तो यह बहुत जादे नहीं है अभी आप लोगों को में कुदाहट दिया का बार्वी ग्यार्वी पढ़ाएंगे तो वहां पर कहने चीजों में इस पूली सिच्छा में कितना लगेगा एक लाग फीस लगेगा फीस ही है लिए तो उसी प्रकार से गौर्मेंट म प्राइबेट मेडिकल कालेजों में फीसों की संख्या बहुत जादा होती है और यही कहने चीजों मार्केट में हला होती है कि डाइटर बनने के लिए 20-22 रूपया चला हुआ है तो यहां पर देखें फीसों की संख्या दो लाग से लेकर 20 लाग तक होती है दो लाग से लेकर 20 लाग तक होती है कि इसको हम लोग 2 लाग छोण सकते हैं इसको 5 लाग करिए क्योंकि 2 लाग का जमाना गया क्योंकि अपना जो 36 जड़ है वहां पर भी कहना चाहिए दूर्ग में एक मेडिकल कालेज है चंदुलाज चंद्राकर वहां भी 2 साल पहले कहना चाहिए चाहर राप रूप की इस तन यहां पर कि पर 60 लाग कटा है यहां पर फोफ नंथidade की कि अधुक के अंभध छ में आतके फूर्य ल technफ लग सक्ते हैं onu मिए वान अजरका बिस्वाह का मैटि एंडर्शीं कितने साल का कॉर्ष यह किसकोर है मतुस्थ कर ललग करते हैं क्षेख एक लाफ साल 27–24 साल का युज, साथ 5 साल का कॉर्स है यह वान यह में कहने चाहिए 20 लाग को आपका तो ऐसी कहने चाहिए करोड रुपिया गया के वाल इन्वीडियस करने वह प्राइबिट मेडिकल कॉलेज भी यह के वल फीज है इसको छोड़ कर कहने ची आपको लॉडिंग अब भॉडिंग का लगेगा मतलब रहने आप खाने सब्सक्राइब तो 50,000 कहने चीए और लगेगा उसमें तो इसमें कहने चीए प्लस कर देते हैं 50,000 तो एक लाख हो गया यह लॉडिंग का है रहने या और खाने का स्विधार का आने जाने का ठीक है तो यह कितना हो गया 50-50 एक लाख हो गया तो कुछ महुत ज्यादा प्रोडो रूपिया से अधीक हो जाएगा इस करण आप इसमें असानी सत्यान मत दीजिए प्राइट मेडिकल कालेज में यह अंतिक अप्सर बहेगा यह उसके बाद कहने चाहिए एंड्स है आल इंडिया इनिस्ट्यूट आप मेडिकल साइंसेस आल इंडिया होता है इस्टेट से नहीं होता है कि कहा से अधी कुछ से होगा आल इंडिया कोटा से होगा पहले एंसे कि लिए अलग होता ठाठी लेकिन पीछले एसको भी करने चाहिए नीट के अधिल आए गया है इसको भी किसके अधिल आए गया है नीट के अधिल आधिल, आधाथ जो नीट के टापर इस्टुटेंट्स होते हैं, वो कहा एडविसन लेते हैं, एमसन लेते हैं, All India Institute of Medical Sciences, अपने छतितिस गड़ में रायपूर यो भी एक एमसा है, पूरे भारत पर इसमें काना कहना चाहिए आसकाल , पिछीश के आस-पास कहना चाहिए, एमस हो गए हैं इसमें एडविसन बहुत ही दिख्ता था, इसमें सौब परसंट्टाइल चाहिए , नीट का ही याम कहना चाहिए कितने अंक होता है , 720 अंक का, ठीक हैं, और यहां पर फिस नहीं की पर आवर होती है क्योंकि यहां पर कंपडिसरी उतनी अधीख है यहां फीस कहने चीए 10,000 से 15,000 के बीच में है मात्र और यहां पर प्रत्य केम से कहने चीए यहां पर भी बहुत कम खर्जा है इसमें कहने चीए हास्टल के स्ट्रिटी नहीं होता है तो आपको एक सामें 15,000 लग सकते हैं यहां पर आलेडी कहने कि हास्टल के स्ट्रिटी होती है नियुंतन दर्वी ठीक है यहां ताप इस्टूडेंट एडिशन लगते हैं उसके बाद कहने चाहिए हं हमारे भारत में कुछ चेंट्रल इनकेत्रि धिल्याला है कि केंद्रिबीशविद्याला में भी कहने मेडिकल कालेज होती है यहां पर भी फीस ठोड़ा सा कुछ काम होता है तीक उसका नेसा इसिटी की अंतरगार्भ्यशा बनारास हें ऑनारास हिंदू-बि इन्वर्शिटी नहीं दिल्ली और दिल्ली इन्वर्शिटी के अंतरगत जो मेडिकल काले जाती है उनको भी कहने चाहिए सेंट्र इन्वर्शिटी के अंतरगत रखा जाता है ठीक है तो इसमें भी कहने कि फीज क्या होती है 15000 से 50,000 आप देखेंगे करें हैं और 12 इन्वर्शिटी जो क्याना चीन जाल जाती है अपर भी कहनेा चीरिय मेडिकल साथ होती है ये केवल फीस है इसमें लाज़िंग और पोड़िंग आपका अलग लेगेगा मतलब इसमें करोड़ों रुप्य लेगेगा ठीक है तो आप करोड़ों रुप्य देने से बचले क्योंकि हमारे पास उतना पैसा ही नहीं है तो मध्यामगोर की परिवार से हैं और उससे काम है तो इससे आप कहने चाहिए आप अपने पढ़ाई को लग्षा रखिए श्रीपर पढ़ाई करिए मोबाइल चोड़िए गूगल चोड़िए वाट्सप चोड़िए यूटूब चोड़िए आप के वर्फोकस किस पर रखि बालोजी पर रखिए यहां आप निसाना साथते रहे नववी दर्सवी ग्यावी बार्वी ड्रॉप लेकर ठीक है आप इतने पांस साल त्यारी करेंगे तो आप कहने चाहिए इजी निट क्रेक कर सकते हैं ठीक है जी यह हो गया आप लोगों का निट की कहने चाहिए फीस क की सरचना है ठीक है इसके बाद कहने की हम लोग कुछ अन्य जांगारी ग्रहन करते हैं अब यहां पर देखते हैं आप कहना चाहिए कौन साइग जाम दिला रहे हैं निट जाम दिला रहे हैं ठीक है इजाम कहने कितने अंकों की होती है साथ सो पीस प्रूंपों की वोटीव है तो यह जो नीट है केवाल MBBS के लिए परिछा नहीं लेता है जीस प्रकार से जो UPSC गाम होता है जीस प्रकार से कहना चाहिए UPSC गाम होता है Union Public Service Commission तो संघ लोग सवा आयोन नहीं दिनली ठीक है ये कहना चाहिए तीन चाड़ों में परिछाल ळेती प्री में इंटर्व्यू लास्ट अबे कहना चाहिए ये रेंकिंग बनती है तो जिनका कहना is जो टाप रेंक पुलिस, भारती पूलिस श्यवा, जीले में कहाने थी, इस पी रूप में सेवा देते हैं आगे चल कर कहना चाहिए यह आई जी भी बनते हैं तो इसके बाद कहने चाहिए और जो भन्या होते हैं आई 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 पर इस एंडियान रेल्यू सर्वीस या इंडियान खूरिस इंडियान खूरिश का इस है इसमें लग भग ऐस उनटी सीवाग इसमें भी होते हैं यह जो टाप बेंकिंग वाले कहां पहुंच गए इस उससे नीचे वाले IPS और बीचे वाले IPS और बीचे वाले IPS और बीचे वाले IPS मालों ठीक है उसी प्रकार से कहना चाहिए और अन्य भी इसमें भाग होते हैं प्रकार से अपना जो नीच है यह केवल MBBS के लिए परिच्छा नहीं लेता है इसमें क्या होता है जो टाप रेंकिंग वाले होते हैं वो कहां प्रवेस्ट लेते हैं MBBS में लेते हैं कि अब जो इस्टुटेंग कहने चे टाप रेंकिंग में नहीं आपाया जादा रेंकिंग नहीं आपाया तो जो अंज नीचे वाले इस्टुटेंट हैं उनके लिए कुछ अंज सुधा भी दी गई थे इस स्विधा को दीरे दीरे बढ़ाती जा रही है इसके बाद कहना चाहिए बीडियेस होता है बीडियेस बैचलर आप डेंटल दाक्टर कहते हैं अधीकांगो वाले तो इसमें हो गये अब जिसका इसमें चैन नहीं हुआ वो किसमें चले जाएंगे बीडियेस के चले जाएं दातों के दाक्टर बरेंगे तो उसी प्रकात से आगे Monday यह पैस बैचलर आप विट्मरार साइच। षाहर जाएक ब्रेंगोद सेड लाटियेस औगो रोसी कोर्सा होता है इतनां वेसले करुकत होता है चारवर्सी कोर्सा हर आपने शांतिस ज़एड़ में जो दूरगань अंज्वरा में ठीक के बहुत अच्छी कोर्स tickets चारवर्सी कोर्सर है इनकी प्राइमनेट भी पराइमेट ब्रश्री नहीं है अपने राजवें केवल एक ही है और इसके बाद कहने ये आगे जल कर इसमें भी अर्वेजिक डाक्टर भी बन सकते हैं आगे चलकर कहने चाहिए जो ब्सक्राइब की सरी सोते हैं इसमें भी एड़िशन पास सकते हैं और आगे चलकर आपने 36 घड़ में इस में से जो पाचासी प्रतिसस सीट में इस्टेट कोटा से एड्मीसर होगा ठीक है इनकी शंख्या और है इसको छोण कर ठीक है मालो कहने ची इनकी शंख्या मालो यह गेटली आप देह मालो 400 इसमें भी गवर्मेंट के लेंगे प्राइवेट भी मिलेंगे ठीक है इसमें भी 200 सीट मिलेगा तो इस प्रकार से कहने चीए आपके लिए कुछ चांसेस बनता है ठीक है लेकिन प्रत्य की स्टुडेंट का कहने चीए प्राइक्ता यह होता है एड्मीबीस होता है यह यदि आप के बाद एड्मीबीस करना चाहते है तो आप अगला फिर ड्राइ करिए ठी अब इसके लिए नीट का शिलेबास दि baru के ँंद कैंद बायोजी की बालॉजीॉज दित ऊसी दींगे हम लोग ईशना स्यप्रिट और गीमेस्ट्री है इसके वारे में आप गूगल या अपि अन्य टीच्रों से से फूचिए है ठीक है वाह यहां पर नीट बायोजीगी का उसके थार पर आप कैसे प्यारी करेंगे और कैसे अधिक से अधिक अंग लाएंगे इसके बारे में थोड़ा चप्षा करते हैं एक एक मिनट के लिए आप देखेंगे हम लोग निट बाइलोजी के अंदर गर शिलेबस को नेट बाइलोजी के अंतरगर सिलेबस देखेंगे आप लोगों को पता हो गण जो नेट टे जाँ होता है वो टोटल कहने चीज़े 720 अंका होता है तो इसमें 2 पेपर होते है एक होता है 1st पेपर और एक होता है 2nd पेपर ठीक है जी नेट बाइलोजी में 2 पेपर होते है एक होता है 1st पेपर और एक होता है 2nd पेपर परतमार में कहने चीज़े जो 1st पेपर होती है ये कहने चीज़े फीडिक्स प्लस केमिस्ट्री फीडिक्स प्लस केमिस्ट्री अब जो 2nd पेपर होते हैं यह होते हैं बाकभ मेश जोड़ी, बाकभ मेश्पाव लिज्जनद्रकर्पर दोनों को मिलाकर करते हैं बाइलोजी, इस प्रकार से आम लोग देख्ते हैं ञायदा मतलब 17 कि अबीज़ंज मेश्टी दोनों मिलकर जितना घरमीट मिलता है। इतना कहने चीए बायलोजी में आपको विटीज मिलेगा इसी कहाने चीए आप यदि निट करना चाहते हैं तो आप जादा से जादा शुरू से ही बायलोजी पर फोकस करके रखें लेकिन और कमान दावर में कम्रेटीशन इतना पड़ गया है कि आपको सभी को फोकस करना जासे कि यह हो गए आपको फर्स्ट पेपर और यह हो गए आपका सेकंड पेपर फिरक्स है तो इसका कहने चीए फैतारीश कोश्चन केमेश्ट्री इनका भी 45 कोश्चन तो टोटल कोश्चन कितना हो गया? 90 उसके बाद है सेकंड पेपर यह हो गया बाटनी इसका भी कहने चीव 45 कोश्चन और इसका भी 45 कोश्चन और टोटल हो गया 90 मतलब फर्स्ट पेपर में भी 90 और शेकंड पेपर में भी 90 तो टोटल कोश्चन कितना हो जाएगा? 180 तो यहाँ पर यह निया रखेंगे यह जो 90 कोश्चन है कितना है? 90 कोश्चन और इसमें भी कितना है? 90 कोश्चन ठीक है? तो 91 कोश्चन में 4 अंख होते हैं एक कोश्चन में 4 अंख होते हैं यह हो जाएगा आपका गुडित 4 यह हो जाएगा आपका 360 यह भी हो गया 90 यह हो जाएगा गुडित 4 यह भी हो जाएगा 307 ठीक है? मतलब आप फर्स्ट पेपर दिलाते हैं यह फिजिक सटे पेपर हो गया? पी एच वाई और यह केमेश्ट्री का हो गया? ची एच ए और यह दोनों मिलाकर यह भाई लोजी है यह ठीक है? तो 45 और 45 90 कोश्चन सही बनाने पर 1 पे 4 अंग पिलेंगे या फिर 4 अंग होते हैं तो टोटल कहने की 307 यह भी 45 प्लस 45 तो यहाँ पर 90 और 1 पे 4 अंग ठीक है? तो टोटल कितना होगे? 307 ठीक है? तो इन दोनों को हम लोग जोड जयते हैं तो टोटल अंग कितना हो जाता ह जैस है साच सो बीस अंग इतना हो जाएगा साच सो बीस इन तक यह तो यदि कहने चिआ आप यह गदी होनुरिण कि टीक टीकरी की स्टूरें शरतimana के मेरिक टीक टीकरी की स्टूरेंटेंस है तो आप बर नंच की वीच़एव कि इतना अंद टार्गेट रहें श्यूट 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 से कम असानी से आपको MBBS नहीं मिलेगा एक लगवा श्यूट के बच्छों के लिए एक बिसे सूर्फ से यहाँ पर वेटेज मिलता है अपने च्छापने च्छापने काना के यह जो स्ट कडिगारी के स्टूडेंट से चुओं कि 36 गड़ काना चाहिए एस्टी बाहुल लिया है लगबब काना चाहिए पूरी जन संख्या में 31–32 प्रशंट क्या है ठ्राइवाल जन संख्या है तो उतना ही क्या मिलती है और अक्षण मिलती है तो 36 गड़ ते 31–32 प्रथिसाथ तो यहां पर शीटों की शेंखा भी आपको जाधा मिलेगा और चूंकि कहना चाहिए एक वड़ा से यहां पर कम्टिशन कम है ठीक है तो पीछले साल के राग पर तो आप कहना चाहिए में चैन हो जाएंगे क्योंकि पीछले साल लगवर 335 या 334 तो आप कहना चाहिए यह 350 से 306 अंग यदी लाते हैं तो आप कहना चाहिए सीथे आप इन भी इसमें ऐसा होगा है तो आप ती साथ से चाह सब बीच मैं तार्गेट रखेए आप यह कुसिस करिए यह जो बाइनोजी का अंग है इसमें आप कहना चाहिए लग भग 200 से 300 के बीच आप टार्गेट रखिए क्योंकि जो प्रथम पर किजी स्टुडेंट ज्यादा अंकलाली के चेकर में राइट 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 गोल गोल करते हैं और कहना चाहिए माइनस मार्किंग में आ जाते हैं और टोटाल लंबर कट जाते हैं यहां पर आप यदि कहने चाहिए आप ट्राइवल स्टुडेंट से और नीट में जाना चाहते हैं तो आप बार्वी को विशेज रूप से पढ़ते रहिए ग्यारवी से ही इसके लिए जादा उसमें पूरी बार्वी का कोर्स हत्म हो गया है अप्लोड हो चुका है नीट लेवल को मैं उसमें पढ़ाया हूं उसमें तो मैं बहुत सवारी काने की जो टेस्ट लिया उसका भी वीडियो बनाकर मैं अप्लोड कर लिया है वहां पर आपको विशे सुरुप से अधुक्त मिलेगा ठीक है अभी वर्तमान स्मय में चाहिए अगला वीडियो मेरे ग्यारुवी के बले पिज्वकी काने लिखने की जादा में और बार्वी कर देख़र यह ब्म आक पर को कर्स चुटा है लेकिन अगा बार्वी की जो टोनों में लाइघ बालता है उसमें से लेकिन जो कोश्चन होता है लग बग 45-45 के आसपास होता है मतला ग्यारवी के सिलेवस से पैतालिस और बार्वी के सिलेवस से पैतालिस क्लियर और यदि आप OBC है जेनरल है तो आप मेन फोकस शाय साथ है आप बनाएए कि कहां पर इसमें आप 320 लाना चाहते हैं और यहां कहां पर कहने कि आप 300 लाने चाहते हैं यह आप दिमाग कर बैठाइए यह टार्गेट में रखें और 20 साल कर जो अनसालवाड है जो सालवाड है मतलब पिछला जो कुश्चन उसका आप लोग विशेश रूप से अध्यन करें यह आप कहने कि जैसे बार्वी पहुं इसलेवाग यहां पर देखें लेविगज लिविंग वर्ड सझीव जगत क्या है कि अंतर पर देखें सकाक्ति करेंगे बाइरस का अध्यान करेंगे फंजाई इस सब करेंके इस्हाब प्लांट and एनिमल जो प्लांट होती है उनका कहाने चाहिए इस प्रॉक्चिरल आर्गनाइज़ेशन देखेंगे के रिक है मत्Stevie सराजनात्मक संघफण का अध्यान करेंगे अर्द्यू सरीर में बीट कर kykak 있고 क्या पाई जाती है इनिवर्ण टीश्व ऑर का जाती है प्राइंट के हैं इसको साइटो लोजी को सीखा का अध्यान तो इसके अंतर आपको किसका करना है सेल का अध्यान करना है सेल कैसे होता है दिमार को वठेगे उसके सिंट्रल हर्ग में क्या होता है निपलियास होता है निपलियास के अंदर में क्या होता है क्रोमोसोम होता है क्रोमोसोम के अंदर में क्या होता है टी एले होता है है यह यह कैंदर के अंदर आइने भी होती है जो कि इतले हैं कimyठने को हरने कि इंदर का अध्यान करणा है है अध्यान करना है भी आ करना है कि दिर अध्यान करना है कि इंडो प्राज्म करना है जुनों का द्ध्यान करना है सेंट्रोशम का अध्यान करना है साइटोप्लाजम अध्यन करना है प्रोटोप्लाजम अध्यन करना है सेल वाल का अध्यन करना है यह किस से बनी होती उसका अध्यन करना है ठीक है तो टोटल कहने चाहिए सेल का अध्यन करना है सेल के अंदर क्रोमोसोम इस पेसल डैप को क्रोमोसोम दी एलिक अध्यन करना है समाद दोटी एक से चार समन होती यह मात्री को सिंगा से आदी हो जाती दोनों का तुलात्मक अध्यान इसमें टोटाल कहने चाहिए सेल बाइलोजी का अध्यान धरना पड़ेगा यह बहुती सिंपल है इंट्रेस्ट लेकर पढ़ेंगे तो क्योंकि माइटो कांड्रिया इंटोप्लाज्मी क्रेटी कुलाम लाइक राइबोसोम लाइसोसोम केंड्रा के कार्या माइटोसीश डियोजन यूसीश डियोजन सैटोप्लाज्मा प्रोटोप्लाज्मा सेल वाल इन सबके हम लोग नभी दस्रीय भी अध्यन किये क्लियर उसके बाद है प्लांट फीजियोलोजी पाधाप कार्य की और उसके बाद है एनिमल फीजियोलोजी प्लान्ट फीयोलोजी, एनिमल फीयोलोजी, यह भी बहुत सिंपल है, इसके अंतरगात आप लोग विशेषरुप से क्या अध्यन करेंगे? प्लांटEER टिजियालोजी के अंतर गै छीस जो फोटो सिंस्थेशिस होती है और các इंसिए प्लांट् प्र सकोब भड है और श्वशन होती है और ऑजो जो कहने चाले मिनरला से होती है के छोती करना है इसके अंतर करता है इसके अंतर करता है प्लांट ग्रोथ पादक ब्रिद्धी का भी अध्यान करना है प्लांट मोमेंट इसका भी अध्यान करना है इसके अंतर करता है प्लांट मोमेंट इसका भी अध्यान करना है इसके अंतर करता है प्लांट मोमेंट इसका भी अध् प्रेश्ट लेकर पढ़ेंगे कि यह कहने थी यह फूब इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट कहीए यह टॉपीक है ठीक इसके अंतर जो क्या अब्जन करेंगे न्यूट्रिशन सिस्टम मतलब पोसान तंत्र अखाथ पाखन तंत्र उसके बाद कहने चाहिए सोशन तंत्र ब्लड मतलब पाचन क्रिया का स्वचन तंत्र मतलब परिवधन तंत्र कहाए यह पर हार्ट होती है चारकेंबर धमनी होती है शीरा होती है रक्त होती है हाट हवे सस्टूल डायस्टॉल डायस्टॉल करेगा ए छोटी होती है तो सुद डरत धमनी भृति है तो सीरा से असुद डरत उनाव वापस आती है तो इसमीप अध्यान करना है को नेगर ποेड़ 57 काह अध्यार के इसमें लासी का एक प्रकार से रग का छना हुआ रंग ही भाग होता है जिसमें विशेशुच से WBC होती है प्लियर है उच के बाद है रिप्रोडक्टिव सिस्टाम रिप्रॉडक्शन यह वहुँ थी इंट्रेस्टिंग चेप्टर है कि कहने थी हुमन रिप्रोडक्शन माना मतलब प्रेजनन कैसे होती है एक सेक्सवल होती है सेक्सवल रिप्रोडक्शन मतलब गोजियों कोई होती है नर के अंतरगर नर जनन तंतरगर जन करेंगे मादा के अंतरगर मादा जनन तंतरगर जन करेंगे तो एक जोड़ी टेस्टिस होती है एक जोड़ी टेस्टिस साइक होती है एक जोड़ी इपीडी डाइमीज होती है वास डिप्रेंसिया वास डिप्रेंसिया सेमाइना लुसिक प्रोस्टेट ग्लेंड काउपर ग्लेंड पेनिश इन सब कर अध्यन करना है मादा जनन तन्जर फिमेल में एक जोड़ी ओभरी एक जोड़ी वही डट एक जूटेरस सर्वीक्ष वेजाईना इन सब कर अध्यन करना है उसके बाद कहने ती यह जो मेंस्प्रेशन साइकल होती सब करना में इसके बाद करना में मतलर नरघ में इस पर मेटो जैनेश सचर। पैसे होता है सुष्ण उनोंaven की चीत्र दिखेंगे फिमेल में चाहिए ओस जैसर जैन करते hall और David करेंगे करेंगे मां करेंगे अंडाड़ु कैसे बनती है अंडाड़ु पिछी तरह कैसे होती है जाना कोती हैक मां के बालप में होते हैं विसेज रूचे दो हर्मोन बनते हैं एक होते हैं ऑक्सिटोसी और एक होते ही रिलेक्सी प्रसव हर्मोन इंका जाता है यह प्लावरिंग फ्लांट में पुष्पी पादप में जो जनर होती है एक नर यूगमक के समान पोलेज़ ग्रेन बनेंगे एक मादा यूगमक के टोनों के बीड करें से सब्सक्राइब गांगे इस दोटी प्रकारी यहाँ, सेल को पॉलिनेशन अब एक होता है क्रास पॉलिनेशन जब एक ही पाधों की बीच नर और मादा है इन दोनों के भी पॉलिनेशन होगा तब उसको हम लोग सेल को पॉलिनेशन कहेंगे यह अलग प्लांट है अब यह अलग प्लांट है दोनों की जाती एक हो सकता है दोनों की जाती अलगलग निहु Scope Kitseta इसका इसका मादर दोनों के बीच आस होगता विसको कहते है राश पोली नेशन-पोली नेशन के सब्क्राइब करके है इंसे सी स्पहोने बाद इसमें धीरे से कहना चाहिए भी बनेंगे घॉनट बनेंगे नये ı होगा कि इसका हम डोग इसमें अध्यान करेंगे रिप्रोड़क्षन में उसके बाद क्या है जेनेटिक्स एड यूलेशन जेनेटिक्स आप लोगों को मैं बार्वी में विशेष रूप से अपने यूटूब कैनल ने बताएंगे बालवी बालोदी में जेनेटिक्स से दो चिप्टर है यह कहने चाहिए जेनेटिक्स एंड वरियेशन है जिसमें हम टोग मेंडला का अध्यन करते हैं तोक्तल कानेची प्रोमोस उनका अध्यन करते हैं और एक होता है अनुवानसीकी का आणवीक अध्यार यहाँ पर हम यह अ हम चेज और उससे पहले ग्रिफित नामक साइंटिस्ट ने सबसे पहले अपने प्रयोग से बताया था कि डिये ने क्या है अनुवानसीक करता है ग्रिफित ने 1928 में प्रयोग किया था चुहेर और दीप्लो कोकस निमोनी नामक बैक्टेरिया ने अब बाद में हरसे हम चें प्रतिक बारे में अध्यान करेंगे इंट्रेस्टिंग क्या है डिये ने क्या है केमिकल कंपोजिशन क्या है डिये ने के प्रकार क्या है डिये ने का रेप्लिकेशन कैसे होता है ठीक है आगे आरे ने क्या है यह कहां पाई जाती है आरे ने के प्रकार क्या होता है प्रतिक से तीन प्रकार के आरेने होती है इसे सुरुप से तीन प्रकार के होती है मेसेंजर ट्रांसफर और राइबोसों इसके बाद इसी में हम लोग प्रोटीन सिंथेसिस देखेंगे प्रोटीन सिंथेसिस कैसे होती है जो चरणों में होती है एक होता है ट्रांस्क्रिप्शन और ए लिए उसके बाद जीन की क्लिया पर नियमन कैसे होता है इसके लिए एक माडल जेकब और मॉनेट नमर साइनिस्ट ने ओपेरान वाडल दिया उसका अध्यन करेंगे प्रियर उसके बाद यूलेशन विकास इसको भी मैं कहने चाहिए बार्व में अपने यूटूब चैनल बनाया हूँ बिकास कैसे होती है इसमें आप अध्यन करेंगे और इगीन आप लाइब जीवनकूतपत्ती कैसे होती हैं इसके कहने ची एई आई अज आउपेरीन की विशिए क म मताया था कि जीवनकूत्तति और चैनल नी पहला होता है chemical relation, second होता है biological relation, biological relation को कहा जाता है organic relation, फिक है? पहला है chemical relation, इसमें परमाणु पूर्पत्ति होती है, अड़ू पूर्पत्ति होती है, simple यव्गिक की होती है, पाहड, परवत, नंदी, जर्न, शमुधर की होती है, प्रोकरियाटिक दिव करेंगे और लास्ट तमीं कहने चाहिए वाइरस की क्या होती है उत्पत्ती है यह होगा ओरीगी अपलाइक फिर विघहास के आप कहने चाहिए प्रमार देंगे क्या देंगे प्रमाड देंगे खौसील जिवासमा के दहार पर देंगे प्रमाड मार्पोलोजी के दहार पर देंगे प्रमाड जिवासमा के अंतरगे अर्टिकोप्टरिक्स नमस्पप्सी के उधाहड देंगे और हासक विकास देंगे मार्पोलोजी के अंतर्गे होमोलोगी एंजालोगी विश्टजर्ट अर्गन करें ल कि भूंएकी से प्रमाड देंगे यह बायो केमिस्टिश्री से प्रमार देंगे चार दिया उसके बाद डार्वीन ब्रिटेन के वेग्यानी जिन्होंने 1869 में वे लिगीन आप न्यू स्पीशिस बाइवीन आप नेजगा सेलेक्शन प्राकृतिक वरण वरण वाफ त्वारा नई जात्यों कुद्पत्ति का सिध्धान दिया था जो कहने चीब बहुत ही फेवस रहा है क्लियर तो लेमार का वाद डार्वीन वाद और यूबो डू ब्रीच का मुटेशन थेवरी उसके बाद तीलों के रहा पर एक नए सिध्धान दिया जिसको माडर्न सिंथेटिक थेवरी कहा जाता है इसमें चार माजव एग्यानीकों कहा हो उसके बाद मानाव कर विकास कैस जसे हुआ ? कैसे हुआ ? यह वा सही बड़ी कहने चार्थ में में दिया गाया हूँ है automat मा पुद्धिक थेवरी में चणे में विकास के आट मानाया कर थेड़े चर्थाय टेम इंब ठीक है उसमें रामा पीतीकस भी है जो कहने चींज़ाना बहुत है भारत के पहाड़ों में पहाड़ों पायज़ा गया उसके पहले वाले को पर निएल्डर्टस उसके और पहले वाले को कहने चाहिए एक ए मधिलिश और ऑज़र्यों पेची मार्णा फीजिद्ट प्रकार और प्रकार ऐसे दिया गया है उसके बाद है इसके अंतर बारी में चेप्टर है माइक्रोब से इन्हुमन वल्पेयर उन्हीं तफ्रकार की सुच में जीवी है जो हमारे लिए क्या है वह लाबदार यह इसमें एकरी कल्चर वाले को भी आ सकते हैं और इसमें जो डेरी फार्म है अधिशरी से एपी कल्चर सेरी कल्चर प्लट्री फार्म एक्वा कल्चर पर्लपा ये सब इसकोल आ सकते हैं ये सब कहने चाहिए हमारे लिए महतोपोण हैं पड़ागव एयसा कि निए प्लिए यह प्लिए यह माइक्रोप्सकों देख लेंगे और उसके बाद है बार टेकनोलोगी खाने चारन कार्षा है छोटा सा चेप्टार है अच्छे गुर्वाले प्रविष्टा कर एक अच्छे गुर्वाले डिले को प्राप्त्र करना क्या का लाता है बायो टेक्नोलोजी पुरानी सिलेवस में यह जेनेटिक इंज्रिंग नाम से मिलेगा यह आधूनिक मेडिकल साइंसेस है जिसमें विशेश रूप से जीन कर अध्यां किया जाएगा डीने कर अध्यां किया जाएगा माना को पॉनों को रहित बनाया जाता है अनुवाश्य की रोगों कर इलाज किया जाता है क्योंकि सब्साइब इक अर्थ का जो लाष्ट में है इको लोजी इकोलोजी पारिस्थितिक तंत्र या फिर विज्ञान इकोलोजी यह कहने चीब बढ़िया और से रिलिटेंट है इसके अंतर का आप विशेश रूप से आर्गेनिजम एंड पॉपुलेशन का अध्यन करें जी एवं समस्थी जी एवं समस्थी उसके बाद अध्यन करेंगे से इको सिस्टम परिस्थितिक तंत्र विश्टेन नोस दीए था कि को सिस्टम यह दो प्रकार के होते हैं बायोटी कि और प्रोडुश्र चन्जुमर और डीकम्पोजर निदे आजयविक आते हैं जल आते हैं और प्रकारके बीड선 जाते हैं कारवन डाइक्षाई आते हैं यह वाहति है यूट आगे चलकर कहना चाहिए ग्रास इको सिस्टम ओल्लाम 서 करते हैं को को सिस्टम अलग जया करते हैं सब करते सोन क करते हैं को 관 Kingdom इकोशिस्टम ऐसे होता है इसमें ये बाइआी प्रियान करें तित असानी से जाए क्लिए इसी में कहना चाहिए विश्ज रुष सरे छो फूड और पूड वेप उसका रध्यन करेंगे। फूर्चेंठ को यया जायगा एकोलोजिकल पिराइंड करत जैन, इसे में आपको खक़ाने कि आप प्लार शेयर और जिरोसियर कर हर जजं करेंगे इसी में लाज्ट उकेंटे, गायोजियोग्यमिकल सा이कल, गाय। गयल बूह रासानिक चछल कर दक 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 हर करेंगे। करने इसको दो हाग पहले बाढ़ दिया जाता है एक होता है गैसी और एक होता है आगाइसी ठीक है और इसके अंतर नहीं कि विशेज रूप से कार्वन चक्रा नाइट्रोजन चक्रा आक्सीजन चक्रा है ट्रोजन चक्रा हास्पोरास चक्रा पोटेश्यम चक्रा इन सब कर अ कि यह कुछ के बाद आगे जनका रिश्य में हम लोग बायो डाइवस्टी का जन करेंगे जर्ग विविदिता जीयों में विविदिता का पाया जाना आप अपने चारों तरफ देखिए लाखों की शैंधियों दिखाई देंगे लेकिन सब एक दूसरे से क्या दिखाई जाती हैं यदि आप काना चीज दूर दूर तर पाउदे देखेंगे तो प्रतेप अलग अलग दिखाई दे आएंगे जनकी अलाग अलग दिखाई देएगे जीयों में जो विविदिता पाई जाती है उसी को कहना चाहिए बायो डाइवर्शिटी जा विविदिता और उसका सरक पच्छान जन्तु और पादा हमारे लिए अन्य जन्तु भी लाबदायक है और पौधे भी लाबदायक है क्योंकि दोनों से मिल करी प्रकृति क्या बनती है संतुलिज बनती है यह करी बायो डाइवर सिटी लाश्ट अब इसमें आप अध्यन करेंगे एकोलोजी में इन्वा परिया वरन मुद्धे मतलब इसके अंदर के आप पॉलूशन जद्यन करेंगे इस गर्द्यन करेंगे पालूशन विशेश रूस से पहले रसानिक करेंगे फजय को पालुटेंट है जो प्रद्योशन को बढ़ाती है ठीक है कुछ पालुटेंट कहने चाहिए फैक्टरीश सबाने की रसानी upper और कि इसको वार्थ करते हैं को 2 प्रदूसर का सकते हैं जर प्रदूसर का सकते हैं गर्म हो σब्शा किसे सोल डाइक्टु सी McMastra शाब कि यह है तो य। इसको ने सब्सक्राइब काई करण K ब्राइपन कारेत्वरूसर कारण अम्ली होना किसका अध्यन करें इनको बचाने के लिए कई सम्मिलं हुए सब सम्मिलं को याद रखना है उनके वर्षा को याद करके रखना है जैसे कि मांट्या जोटा में हुआ था दर्बन के स्वा सब मिल्ए इसमें पोल्विकी की अंतर्गत हम को आरणियम की प offenses करने और उसके बाद इको सिस्टम हरा अर ऊपके इसके बाद वर्य वरणी का नीचिव को सब्सक्रीण एक उसके बाद बित्जिए पार डीयांOT यहां पर हम लोग इसे तुछ रूप्सेजन करेंगे तो लीविंग वर्ड आपने कहने थी बारा कोश्चन आ रहे हैं और यह कठीम कोश्चन रहेंगे ठीक है इसी प्रकार से एनिमाल खिर्जियोलोजी में च्याओडा कोश्चन में वेटेज मिल रहा है एनिमाल खिर्जियो उसके बात कहने चीड रिपरोड़क्शन इसको भी वेटेज दिया गया है इसके अंतरगर लोन में प्र освό λाविन फ्रान्ड वेटेज में प्रोडक्शन पढ़ना पड़ेगा और कुछास पढ़ना पड़ेगा इसमें इसमें वेटेज कहां पर मिल रहे है इकालोजिय में इसमें नौनम्बें पोश्चन की शंख्या ही इक्पोश्चन परच्छन से ऊंप्रिया खेकर अवा है है कि पुलूसर्ण है इकोलोजी है इकोसिस्टम को अध्यान करना है लेकिन पूस्चन आईसे प्रामिट से या इसे कुस्चन आएक जो फुश्टक में नहीं मिली गलोबल वारिमिन एसी ड्रैंड आपको आपको ऐसे तो कहने चीए यहां पर हम लोग इसको टोटल गिनेंगे तो यहां पर 90 कोश्चन हो रहा है 90 गुड़ी 4 तो यहां पर कितना हो जाएगा तीन सोग शाट नौचोग शक्ति आप आप टार्गेट में रखिए इस पर हमको 300 अंक लाना है इतना अंक लाना है 300 अंक लाना है यह तब कहने चीए हमको वेटेज मिलेगा ठीक है यह हो गए आप लोगों को संपूर्ण है नीट इक्जाम की जानकारी 36 गड़े मेडिकल कॉलेज की सेंख्या सीटों की शेंख्या भारत में मेडिकल कॉलेजों की सेंख्या सीटों की सेंख्या फीस कितनी होती है कहां पर अधिक फीस है कहां पर कम फीस है यदि MBBS में चैयर नहीं होता है तो बीडियेस में जा सकते हैं वीडियेस की में जा सकते ह हैं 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 कर दोटल हो गया च्यॅंट बाइलोजी स्टीट यह मोटि तो आप का नी श्जरीघ का पूरी संट रभाइछ को कि तो इन करना है Θि यहीं ओक दृग को दिलिए और फर दिमाग के में बैट इल्डल ना है डाक्टर बनना है तो आपको डाक्टर बनने से कोई नहीं जोग सब्सक्राइब करिए आप चाहिए कि इसमें से आप क्या जाना चाहते हैं की शेक्तर को पढ़ना चाहते हैं मैं विडियो बनाने का प्रयास करूंगा ठीक है जी मेरे जो इस्टुडेंट से हैं चाहिए मेरे यूटूब के इस्टुडेंट से हो चाहिए मेरे स्वेल के कहने की स्टुडेंट से हो आप इसे सुरुप से महनत के लिए ठीक है आप तयारी करते रहिए आप हम मिलकर आपको को एंडी बीस में एडमिशन कराने का प्रयास करेंगे केवाल किसके दम पर मेहनत के दम पर अपने पढ़ाई के दम पर आप करने की इंट्रेस्ट लीजिए यदि आपके मन में इंट्रेस्ट उत्पन नहीं हुआ तो आप 12 घंट पंद्रा घंट पढ़ेंगे आपके घर वाल देनकम अब होगगे दुरे अमुशंट करेंज दोज सास त्यार किया थीर साथ त्यारी किया, इससे कहने चीह आपको सुनन यहीं में रिएगश्यों, अब ओका संट गेश्यों, और आप अपने ध्यान लगा पढ़ते रहेए आपको एक दिन जया सखलत मिलेगे. ली रजी तो आज के लिए के वर इतना ही आपको मेरा आध करता राउन के प्रैश्य लगा आप क्या द्रणतारी चाहते हैं उसके बारे आफ यूटुब चैनल के नीचे में आप पर्रेंट सब्दाफस में लिखे मैं आपको उत्तर देने का प्रियास करें तो आज के लिए क् झाल झाल झाल